I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby.
ये हैं सनी जी, और सिर्फ यही बोलूंगा इस वक्त मेरे फ्रेम में दो ब्रांड हैं, एक Toyota Fortuner और दूसरा YouTube channel camping sutra.
Thanks a lot.
तो इन्होंने अपनी इस Toyota Fortuner को कैंपर वैन बना दिया है, जिसका पहला ग्लिम्प आपको नीचे ही दिख रहा होगा शायद, एक डीआईवाई इन्होंने किया है। और सबसे अच्छी बात यह है ये खुद अपना दिमाग लगाते हैं, डिजाइन करते हैं और चीज़ों को जहां तक मैं जानता हूं खुद अपने हाथों से ही करते हैं। अब इस पूरी गाड़ी को हम लोग देखेंगे कि कैसे ये camping van में कन्वर्ट हो चुकी है और एक बेस्ट होम बन गई है कि इसके अंदर सब कुछ है ए टू जेड, कि अगर आप इस गाड़ी को लेकर बाहर 15-20 दिन महीने भर के लिए भी ले जाओ तो सारा सिस्टम इसके अंदर ऑलरेडी अरेंज है। Over to you Sunny ji.
तो जैसा कि धीरज जी ने बताया, मैं सबसे पहले जो मेरे को लगता है कि अभी मेरी कोई भी camping van देखता है या मेरे साथ मिलता है, सबसे पहले एप्पल ऑफ the आई ये बना हुआ है फिलहाल। <laughs> बाकी वैसे बहुत कुछ मैंने किया है, बट ये जो चीज़ है ये मैंने सिर्फ इसलिए की है कि मेरे को और मेरी वाइफ को गाड़ी के अंदर स्पेस बहुत ज़्यादा चाहिए था।
राइट।
तो कई बार ऐसा होता था कि हम लोग नॉर्मल, मैं इसको खोलता हूँ एक मिनट,
हम्म।
ये भी सरप्राइज़ है, तो इसके बारे में बाद में बात करेंगे।
अरे वाह।
तो नॉर्मली क्या होता है कि सबके पास ये ड्रॉर सिस्टम होता है कि ड्रॉर खोली और यहाँ पर आप खड़े होके, जैसे ये मैं ड्रॉर खोलता हूँ, आप यहाँ पे खड़े होके कुकिंग करते हो, ठीक है।
हम्म। हम्म। राइट, राइट।
तो क्योंकि हमारे साथ बच्चे होते हैं तो इसलिए हम लोग उनका भी सामान रखते हैं और मैं टूल्स कैरी करता हूँ जो कि बहुत कम लोग कैरी करते हैं।
हम्म।
जितने भी गाड़ी से रिलेटेड टूल्स होते हैं या जो कभी भी शायद आपने सोचा भी नहीं होगा कि मैं tow chain, jumper cable, puncture kits और किट नहीं किट्स, ठीक है, <laughs> और बाकी जो टूल्स नॉर्मली नट बोल्ट वगैरह चाहिए होते हैं वो सारे मेरे पास आई थिंक दो दो पेयर एक्स्ट्रा हैं हर चीज़ के।
हम्म। Okay, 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 किड्स, किड्स। हम्म। ओके, ओके।
तो मैं,
आप लेके भी तो हाथ ही चल रहे हो ना।
हाँ जी, तो जो ऑयल्स होते हैं ना, brake oils, gear oils, क्लच ऑयल्स और अपना कूलेंट, वो सारा कुछ मैं अपने पास रखता हूँ।
<laughs> हाँ जी, हाँ जी। हम्म,
तो इतना कुछ करने के लिए आगे आपके पास स्पेस नहीं बचती।
होना चाहिए।
बेशक ये गाड़ी बड़ी है, but this is not a travellers home जैसे वो चलता है कि अपना टेम्पो ट्रैवलर, वो नहीं है ये।
Right. Tempo traveller, right, राइट.
तो वो जगह और फिर यहाँ पे किचन, तो हमारे लिए होता था कि यहाँ किचन चलाया फिर आगे जाओ वहाँ से कुछ निकाल के लाओ, फिर उधर से वाइफ जाती है, इधर से मैं जाता हूँ, तो हमें वो फ्रस्ट्रेटिंग सा लगा और अंदर स्पेस कम था, सब कुछ बहुत कंजस्टेड सा था।
हम्म, हम्म, राइट, हम्म,
तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने क्या किया कि हम किचन बाहर लेके आते।
ओके।
तो पहले मैं आपको ये दिखा दूं, आपकी आपकी ऑडियंस के लिए सरप्राइज।
अच्छा, ये आपका पूरा किचन सेटअप आउट में ही है?
तो बेसिकली ये किचन है हमारा, जो इसमें क्या है आप देख रहे हो कि ये ऊपर पड़ी है एक विंड शील्ड, ये भी डीआईवाई है, और उसके नीचे आप देख सकते हो ये टू बर्नर का गैस स्टोव।
अरे वाह। ओके। हम्म हम्म। गैस।
तो अब आपको शायद कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे रसोई का सारा ए टू जेड सामान है।
हम्म।
अब अंदर वाले केबिन में मेरे को रसोई के लिए जाने की, वो बीच के दरवाजे खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती मेरे को, बिल्कुल
सब आप यहीं से निकालते हो और बना लेते हो।
नहीं। सिंपल फंडा है, मैं यहाँ पे बैठूंगा, बैठ के कुकिंग करूँगा, खाने का सामान आपको सामने पूरा नज़र आ रहा है, ए टू जेड सब।
हम्म। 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 हम्म।
और एक ट्रेलर मैं ये दिखा देता हूँ,
अरे बाप रे। अरे अरे बाप रे बाप।
ठीक है। और आप ये देख लो, ये इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि फैली हुई है या इसके अंदर जगह नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
इसमें ये देखो नाच रहा है सामान अंदर, खुला डल्ला, बिल्कुल खुला डल्ला, और उधर सब खाली है पीछे तक।
हम्म। अच्छा, ये आपने बर्नर्स रखे हुए हैं।
हाँ, सब कुछ खाली है, ये नहीं कि अभी इसमें जगह नहीं है, अब इसमें जगह ही जगह है।
हाँ, राइट, राइट।
तो ये आपने देख लिया।
हम्म।
और ये दूसरी ड्रॉअर है जो, इसमें क्या है, हमारे बर्तन है, किचन यूटेंसिल्स जो भी आप कह सकते हो, वो सारे इसके अंदर है।
अच्छा। ओके।
और अभी भी इसमें बहुत सी स्पेस है।
ओके।
पहले मुझे याद है हर चीज़ बिल्कुल एक से एक लगा के ना जोड़ जोड़ के रखते हैं, वैसे थी, अभी ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म।
तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे बैठे हैं, खाना बना रहे हैं, हर चीज़ यहाँ पे है, हर चीज़। पॉजिटिव पॉइंट मैं बताता हूँ एक जो मुझे अच्छा लगता है पर्सनली, कि जब आप कैंप साइट पे जाते हो तो सबसे पहले आप टेबल निकालते हो, चेयर्स निकालते हो।
हम्म हम्म। राइट।
तो अगर इन केस मुझे मान लो इमरजेंसी में कहीं पर रुकना है, रोड साइड रुकना है, तो मेरे को अंदर से सिर्फ एक स्टूल निकालना है।
हम्म हम्म।
ये टेबल का भी काम करता है मेरे। ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे सब्जियाँ पड़ी हैं, ये जूट के बैग्स हैं, ये भी मैं इसलिए यूज़ करता हूँ ताकि जो आपकी हरी सब्जियाँ हैं वो गले ना, हवा लगती है इसके अंदर, ठीक है।
अच्छा। हाँ हाँ। ओके ओके।
तो ये यहाँ पे पड़े हैं, जो भी फालतू सामान होगा वो सारा यहाँ पे होगा, मेरे को टेबल निकालने की ज़रूरत नहीं, सब कुछ मैं यहीं पे करूँगा।
हम्म। चॉपिंग वगैरह करनी है वो भी आप यहीं कर लोगे।
तो अलग से मेरे को ज़्यादा सामान बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ईजी होता है मेरे लिए।
वेरी नहीं पड़ेगी। राइट। और ये ऐसे के ऐसे ही फोल्ड कर देते हो आप किचन?
हाँ, इसको बाद में बंद करके फोल्ड कर देता हूँ। और ये जो मैंने बनाया है इसमें आप देख लो, ये I think one point two K G के हैं ये, ये जार्स जितने भी लगे हैं, ये वन पॉइंट टू के जी के जार्स हैं यहाँ पर।
हम्म हम्म। ओके।
सारा जो भी हमारी ग्रोसरी है सारी यहाँ पर आ जाती है, बाकी मसाले वसाले वो सब यहाँ पे आ जाते हैं। और काफ़ी जगह है, मैं अभी बहुत कुछ रखना चाहूँ तो रख सकता हूँ।
हाँ, मुझे दिख रहा है खाली है। आपने वो चॉपर जो हाथ वाला होता है वो आपने रखा हुआ है।
हाँ, वो ऊपर रखा है, अभी ये इतना खाली है हिस्सा, यहाँ पे मैं बहुत कुछ रख सकता हूँ।
वेरी गुड. Right right. तो जी चलते हैं अब अंदर इस गाड़ी के Fortuner के और देखते हैं कि अंदर सेटअप कैसे बना हुआ है।
हाँ जी सुनिए जी।
तो सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि ये जो सेटअप आपको दिख रहा है, जो बेड आपको लगा हुआ दिख रहा है ना, ये इस वीडियो के लिए नहीं लगा है और हमेशा ऐसे रहता है, हमेशा ऐसे रहता है।
हम्म। हम्म हम्म। ओके। अच्छा, ये ऐसे ही रहता है?
ये नहीं कि आप वीडियो शूट कर रहे हो इसलिए मैंने इसको बिछाया, सुंदर सुंदर बनाया इसको, ऐसा कुछ नहीं है, ये हमेशा ऐसे रहता है।
हाँ हाँ। तो सीट्स वगैरह इसकी आपने रिमूव करके फिक्स कर दिया इसको।
सीट्स इसमें नहीं है, सीट इसमें नहीं है क्योंकि मैं इस गाड़ी को फुल टाइम कैंपर वैन है ये,
वेरी नाइस, वेरी गुड.
तो इसमें और कोई हम इसके साथ कोई छेड़छाड़ या इसके साथ कहीं घूमने नहीं जाते, सिर्फ ओनली फॉर camping पर्पस। अब बताता हूँ, जैसा कि मैंने कहा था कि हमें स्पेस मैनेजमेंट करना था इसलिए किचन बाहर गई है।
हम्म।
तो अभी आप थोड़ा सा अंदर आओ, तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पे कंबल पड़ा है।
हम्म।
अभी हम नीचे गए थे, नीचे से नहा के आए हैं, तो वो हमारे कपड़े जो थे वो यहाँ पे पड़े हैं।
ओके। ठीक है।
और उसके अलावा अगर आपको कुछ मिसिंग दिख रहा होगा वो यहाँ पे एक टेबल और दो चेयर्स और एक टॉयलेट टेंट।
हम्म। हम्म। राइट, जब आप camping करेंगे वो ज़रूरत है।
तो वो ऐसी चीज़ है जो जैसे ही आप कैंप साइट पे पहुंचते हो सबसे पहले वही चीज़ बाहर निकलती है, ठीक है।
हम्म। करेक्ट करेक्ट।
तो वो इसके ऊपर होती है, ठीक है।
हम्म हम्म राइट।
उसको हम हटाते हैं, कैंप साइट पर उतार दिया, उसके बाद आपका बेड तैयार है।
हम्म।
तो वो वाली सिचुएशन आप देख रहे हो क्योंकि हमारे टेबल और चेयर उधर पड़े हैं बाहर।
ठीक है। ठीक है जी।
तो उसके बाद अब आती है बात जो आपने कहा था कि कपड़े, तो इसको हम क्या करते हैं, ये दो तकिए इसको पीछे करो, सिंपल आपने इसको ऐसे फोल्ड करना है।
हम्म। अरे बाप रे।
ये ऐसे फोल्ड करने के बाद ये यहाँ पे आपको कब्जे दिख रहे होंगे, देखो, ठीक है।
हाँ। हाँ जी, दिख रहे हैं, बिल्कुल दिख रहे हैं।
तो ये मैं खोलता हूँ अब, ये इस तरीके से, और ये इसके ऊपर टिक जाएगा, मैं पकड़ता नहीं हूँ।
अच्छा, ये सेट हो जाता है,
तो जो गद्दा भी इस हिसाब से दिमाग लगाया है कि गद्दा पीछे इसकी सपोर्ट की काम करेगा, इसको रोक दिया।
सपोर्ट में काम करेगा।
और ये एक और ढक्कन है इसके ऊपर एक्स्ट्रा सपोर्ट के लिए, इसको मैं ना भी रखूं तो भी कुछ चल जाएगा काम, बट मैं रखता हूँ क्योंकि इसके नीचे कपड़े हैं।
हम्म। ओके। काम चलेगा।
मैं एक्चुअली कपड़ों के ऊपर वो जो लकड़ी का छोटे छोटे पीसेस होते हैं ना, वो ना आए, ठीक है, तो एक एक्स्ट्रा लगा दिया मैंने, ठीक है।
हम्म। अच्छा, जो बुरादा गिरता है बेसिक। हाँ समझ गया। हम्म।
और इसके नीचे हैं हमारे कपड़े,
अरे वाह, ये लो जी अलमारी, पूरी की पूरी अलमारी। क्या बात है, क्या बात है।
और इसके नीचे हम कर देते हैं क्या, योगा मैट होती है ना जो, उसको मैंने काट के पीस इसके नीचे बिछा दिए ताकि कपड़ों कपड़ों में वो जो लकड़ी का जो पाउडर होता है ना वो ना लगे।
हाँ जी। अच्छा, इसके नीचे बचा। हम्म, वो ना लगे।
और इसमें अभी हम जितने कपड़े हैं इसके डबल और आ जाएंगे, यानी कि अभी हमने इसको ठूस के नहीं भरा, आराम से ऐसे पड़े हैं ऊपर ही।
हम्म। ओके जी।
अगर इसको पूरा बढ़िया से पैक करें, जितने अभी इसमें हैं और आ जाएंगे।
हम्म।
यानी कहने का मतलब ये है कि हमारे पास, दोनों के पास, आप ये कह सकते हो हम ट्रिप पे निकलें तो एटलीस्ट सात जोड़े
अच्छा,
कपड़ों के दोनों के पास, सात सात फोर्टीन, फोर्टीन, सात उसके सात मेरे, आराम से जाते हैं।
लेके चलते हैं। फोर्टीन, फोर्टीन पेयर ऑफ क्लोथ्स। और सबसे, और एक और चीज़ मुझे अच्छी इसमें क्या लग रही है, आप देखोगे ना, जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है, देखो दो पार्टीशन है। अब कई बार क्या होता है, हम लोग एक अटैची वटैची में कपड़े भर लेते हैं ना, तो उसमें सारे कपड़े मिक्स हो जाते हैं। अगर ये चाहें तो ये अपना आराम से, इनके अपने अपने पास अपने अपने पार्ट हैं, इनकी वाइफ भी ट्रैवल करती हैं, सिमरन जी अलग पड़े हैं, इनके अलग पड़े हैं ऑलरेडी।
वाइफ के अलग पड़े हैं, मेरे अलग पड़े हैं ऑलरेडी, कि हमको पता होता है जिससे हमारी लड़ाई ना हो आपस में।
देखो।
मैं उससे ये नहीं कहता कि कहाँ है मेरे कपड़े, मुझे पता है मेरे लेफ्ट साइड पे है, राइट साइड पे है, सब पता है हमें।
हाँ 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 हाँ।
तो उसी हिसाब से इसको करते हैं।
तो देखो ये समझदारी से इन्होंने काम किया है कि एकदम बाहर आकर किसी भी तरीके की घरेलू हिंसा नहीं होनी चाहिए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये अभी साथ के साथ दिखा देता हूँ मैं। ये साइड पे आपको दो पॉकेट से दिख रही होंगी।
हाँ। हाँ, एक यहाँ दिख रही है मुझे और एक उधर है।
तो ये ये जो प्लाई नीचे गिरती है ना तो इसके नीचे हॉलो स्पेस ना बचे,
हाँ जी। ओके, ओके।
उसी लिए मैंने इसको अटैच किया और अटैच करते ही फ़ायदा भी हो गया। देख लो, ये देखो इधर, ये भी स्टोर बन गया।
स्पेस निकल आया। अच्छा, ये आपने ब्यूटेन के सिलेंडर रखे हुए।
बुटेन के चार सिलेंडर पड़े मेरे, इसका भी हमें फ़ायदा मिल गया।
ओके। राइट, इस स्पेस मिल गया आपको।
और एक्स्ट्रा हमारा जो मतलब बिल्कुल जैसे कहते हैं ना तुरंत चाहिए, ऐसे साइड से उठाया, बस बात खत्म।
वहाँ से निकाला।
तो इसको बंद करता हूँ।
हाँ जी।
अब ये ये जो बोर्ड आपको दिख रहा है इतना, इसके नीचे दो रिमूवेबल बॉक्स है।
हम्म। ओके।
इसमें वही टूल्स हैं जो मैं आपको बता रहा था ना कि जो गाड़ी के बहुत ही इमरजेंसी टूल्स हैं, वो ये दोनों टूल्स से ही भरी हुई हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा जी।
तो इनकी पोजीशन ऐसी रखी है कि ये हमें चाहिए नहीं, इमरजेंसी सिचुएशन में ही चाहिए।
ओके, इमरजेंसी सिचुएशन में चाहिए।
तो ये हमेशा ऐसे कैसे पड़े रहते हैं, भगवान ना करे कोई इमरजेंसी सिचुएशन आए तभी हम इसको उठाते हैं।
ओके। हम्म।
क्योंकि मेरी दो बच्चियां हैं, इसीलिए ये दो स्क्रीन्स लगी हैं ताकि उनमें लड़ाई ना हो।
तैयार। हम्म। अच्छा, अच्छा जी, देखिए ले जी, camping में हम कहते हैं किचन चाहिए हम लोगों को स्पेशली, और बेड चाहिए।
जब भी वो आती हैं उनका एंटरटेनमेंट जो यहीं पे होता है।
अब किचन देख लिया, बेड देख लिया, साथ में टीवी भी तो चाहिए भैया, बच्चे हैं तो टॉम एंड जेरी कहाँ दिखाएंगे, यहाँ दिखाएंगे, ताकि हम आराम से ट्रैवल फ्री कर सके, बिना टेंशन के ट्रैवल कर सके, गाड़ी चला सके। बहुत बढ़िया सनी जी।
एक चीज़ और ऐड ऑन करता हूँ, ये जो नॉर्मल आपको सनशेड्स मिलते हैं मार्केट में, ये दिख रहा है मैश लगी इसमें, ये नॉर्मल मिलते हैं ना, हर गाड़ी के लिए मिलते हैं, मैग्नेटिक होते हैं जो, ये वही है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ, ये लगी हुई है, राइट, हाँ, हाँ, राइट, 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 हाँ, राइट।
इसमें मैंने डीआईवाई क्या किया, इसको पलटो, यहाँ पे लगवा दिया कपड़ा। बनाने का लॉजिक बताता हूँ मैं आपको, इसको मैंने ऐसे क्यों किया। इसका लॉजिक ये है कि मोस्टली लोग क्या करते हैं कि ये जैसे ये दरवाज़ा है, इसके ऊपर एक कवर चढ़ाते हैं, आपने देखा होगा कर्टन टाइप चढ़ाते हैं, हाँ वो चढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म, हाँ, हाँ, वो तकिए क्या उछाड़ तरीके से आता है तो उसे चढ़ा देते हैं।
तो उससे क्या होता है कि जब सर्दियों में वो हिस्सा आपका बाहर है वो गीला हो जाएगा।
हम्म। अब वैसे वो मैं अपनी गाड़ी के लिए लेने की भी सोच रहा था, मैं अभी सिमरन जी से बात कर रहा था।
सोच रहे हैं ना, अब मत अब मत सोचना, हम लोग एक्सपीरियंस कर चुके हैं तभी हम लोग यहाँ तक पहुंचे हैं।
आ, हाँ राइट, वो नहीं क्योंकि हाँ वो ओस जमेगी, ओस आएगी, पानी होगा और वो अंदर आएगा।
तो यानी कि ओस जम गई, वो गीला हो गया और आपको कोई कभी निकलना है, तो यानी उस गिल्ले गीले वाले को आप पॉलीथीन में डालो और कब सुखाओगे आपको नहीं पता।
हम्म, हम्म। हाँ हाँ हाँ, नहीं पता चलेगा, राइट राइट,
तो यहाँ गीला नहीं होगा, प्राइवेसी की प्राइवेसी, गीला भी नहीं होगा और एकदम बिल्कुल जैसे रैपिड काम होता ना, कोई सुखाना नहीं, कोई कुछ नहीं करना, चलो सीधे भाई।
वैसा काम चलेगा।
तो जब मैंने शुरुआत की थी, जैसे सब करते हैं, सब लोग शुरुआत करते हैं जेरी can से, ठीक है, आपने भी की है, अभी आप जेरी can he carry कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। राइट राइट, हाँ जेरी can carry करें।
तो पहले हम लोगों ने जेरी can लिया, जेरी can से फिर हम लोग आए जो वाटर बैग्स होते हैं, वाटर बैग्स, पहले जेरी can आता है फिर वाटर बैग्स आते हैं, ऐसे कहते हैं improvement step by step.
मेरे पास वाटर बैग है एक्चुअली। हाँ मैंने भी वाटर, हाँ फिर वाटर बैग आता है, हाँ राइट राइट।
तो हमने भी ऐसे किया था, पहले जेरी can शुरुआत में, उसके बाद हमने अपने जो बैग्स होते हैं वो लिए, और उसके बाद आपने शायद मेरी वो वाटर मिसाइल देखी थी, देखी थी ना, वो बड़ी फेमस हो गई थी, वो बहुत फेमस हो गई थी, काफ़ी लोगों ने पूछा मेरे को।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ वो देखी थी मैंने, आपने यहाँ नीचे लगा रखी थी, हाँ वाटर मिसाइल। हाँ हाँ हाँ।
वो उसी का ये फ्रेम है जिसके ऊपर ये किचन लगा हुआ है।
अच्छा ओके।
पहले उसके ऊपर वो अपनी पूरी पाइप लगा होता था।
हाँ यार, आप अगर आप वो देखना चाहते हो ना, बहुत मज़ेदार चीज़ है वो वाटर मिसाइल। अगर आप देखना चाहते हो ना, इनके चैनल पे वीडियो पड़ा हुआ है, आप जाकर देखो camping sutra के यूट्यूब चैनल पे, आपको वाटर मिसाइल वाला कॉन्सेप्ट पता लगेगा। बहुत मज़ेदार कॉन्सेप्ट है वो।
तो उसके बाद क्योंकि मैंने ये बनाना था तो मुझको वो रिमूव करना पड़ा, ठीक है।
हम्म। ओके।
वो मैंने रिमूव कर दिया तो मेरे सामने प्रॉब्लम आई कि अब पानी का क्या हो।
हम्म।
तो उसके लिए मैंने स्पेयर टायर हटा दिया।
अच्छा, स्पेयर टायर आपने हटा दिया।
कई लोग कहेंगे कि भाई ये गलत है, ठीक है, बट मैं कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस है मेरे अंदर कि मैं इतने टूल्स कैरी करता हूँ कि मैं अपना,
हाँ। हम्म। ये अगर टायर में कोई दिक्कत आई भी तो आप आराम से उसको रिपेयर कर लोगे। हम्म।
ठीक है, टायर एनी how मेरे नए हैं, ट्यूबलेस टायर हैं, आपको पता है कि ये दिक्कत नहीं करते।
ओके। हम्म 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 नहीं करते। हम्म।
तो अभी अगर आप नीचे दिखाओ तो एक जेरी कैन लगा है जहाँ पे स्पेयर टायर होता है और इस
हाँ जी, देखो जी, वो रहा सामने, बिल्कुल सामने।
और इसकी कैपेसिटी है 45 लीटर्स, ठीक है।
ओके।
और इसके अंदर हमने एक डीसी मोटर लगा रखी है और वो मोटर उसी जेरी कैन के अंदर डाली हुई है। पंप होता है जो डीसी मोटर होती है, पंप होता है, वो डाल रखा है हमने।
अच्छा, ओके, ओके।
और टैप हमने ये यहाँ पर इधर बाहर लगा रखा है जहाँ से हमारा पानी हमें मिलता है।
अच्छा, अच्छा नलके भी लगा लिए जी अपने किचन में, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, क्या बात।
बिल्कुल, तभी तो फ़ायदा हुआ ना सर। यहीं पे किचन है, यहीं पे अपनी मॉडुलर किचन है, यहीं पे पानी है, कहीं किसी को हिलने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार यहाँ पर बैठ जाए, यहीं बनाओ, यहीं पे सब्जी वगैरह लो,
सेटअप मॉड्यूलर किचन है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा, तो आपने ये टैप खोला और वो मोटर अंदर है, वो पानी आगे पुश करती होगी और आपका वाटर आराम से आ जाता है।
बस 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 बस।
बहुत बढ़िया।
और पानी फिल करने के लिए यहाँ पे ये दिया एक इनलेट हो गया यहाँ पर, यहाँ से हम लोग अपना टैंक,
ओके। अच्छा, पाइप लगाया और पानी अंदर फुल कर दिया।
हाँ, और डीआईवाई का एक आपको वो देता हूँ सबूत।
हम्म।
ये देखो मैंने ये कैप कैसे बनाई है, सोचने वाली बात है। ये पाइप दिख रहा है आपको, उसके ऊपर स्टेपलर लगा दिया।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ। अच्छा, तो ये आपकी कैप बन गई कि पानी यहाँ से आराम, कोई मिट्टी विट्टी या कुछ ना जाए, सब कवर हो।
कई लोग ये सोचते होंगे ना Fortuner रखने वाला आदमी देखो क्या क्या कर रहा है।
चलिए जी, अब आते हैं पावर मैनेजमेंट कैसे कर रखा है आपने इस गाड़ी में।
तो उसके लिए मेरे को बोनट हटाना पड़ेगा और उसका भी मैं रीज़न बताऊंगा कि मुझे यहाँ पर मैंने वो मैनेजमेंट क्यों किया।
ओके।
और सबसे बड़ा Fortuner वाला पे गुस्सा मुझे ये आता है, अली पचास लाख की गाड़ी लेके भी ये लोग हाइड्रोलिक लगा के नहीं देते, इतना भारी है इसका ये बोनट, तो इतना इनको कम से कम करना चाहिए।
हम्म। <laughs> क्या सही बात है भाई।
तो तो सर ये आप जो बैटरी देख रहे हो ये डिफ़ॉल्ट बैटरी है जो, हाँ, जो लगी हुई आती है।
हम्म हम्म। ओके, जो लगी हुई आती है कंपनी से। ओके।
और ये दूसरी बैटरी है जो मैंने लगवाई है अपने पावर मैनेजमेंट के लिए, और ये भी एटी एच की है, ये भी एटी एच की है, और ये ऑल्टरनेटर जो इसका गाड़ी का अपना है ओरिजिनल, उससे ये पैरेलल दोनों चार्ज होती हैं, ठीक है।
हम्म। ओके। ए टी एच। हम्म। अच्छा, दोनों चार्ज हो जाती हैं।
अब सवाल उठता है कि ये बैटरी ड्रेन ना हो, क्योंकि अगर ये ड्रेन हो जाती है हमारी गाड़ी ऑटोमेटिक है, ये धक्के से स्टार्ट नहीं होगी।
हाँ। हम्म। ओके।
सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है, और ऑटोमेटिक जिसमें ट्रांसमिशन होता है उनके लिए ये दिक्कत है।
हम्म। अच्छा।
तो इस बैटरी के साथ हम पंगा नहीं ले सकते, नहीं तो हमारे साथ पंगा हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है जी। पंगा हो जाएगा, राइट। और इतनी बड़ी गाड़ी को धकेलना आसान बात नहीं है।
तो इसी, हाँ जी, तो इसीलिए ये बीच में एमसीबी लगी है, ये आपको दिख रही है, नॉर्मल घर में जो होती है वही है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ राइट। हाँ हाँ हाँ।
इसको मैं जब कैंप साइट पे आता हूँ इसको ऑफ कर देता हूँ।
ताकि यहाँ से इलेक्ट पावर मैनेज, पावर ख़त्म हो जाए मेन बैटरी से आपके, वो ड्रेन है इससे होंगे।
हाँ, तो बैटरी ये ड्रेन नहीं होगी, जो भी गैजेट्स चार्ज होंगे वो इससे चार्ज होंगे, ये ड्रेन होगी पूरी बैटरी। ये एटी एच की है, तो आज तक ये ड्रेन नहीं हुई, आज तक मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ कि ये कभी भी ड्रेन हुई हो।
ओके। नहीं हुई, क्या बात।
और जैसे ही मैं कैंप साइट छोड़ूंगा मैं इसको ऑन कर दूंगा ताकि ये दोबारा इनकी पैरेलल चार्जिंग है जो वो स्टार्ट हो सके।
हम्म। चार्ज होना स्टार्ट हो जाए।
तो इतना सिंपल सा फंडा है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इसके अंदर।
बहुत बढ़िया।
बट आपका वीडियो देख के या मेरा वीडियो देख के कोई भी बंदा अगर इसको अप्लाई करना चाहता है इस सिस्टम को, तो मैं ये रेकमेंड करूँगा कि आप पहले जहाँ पे भी सर्विस कराते हो, जो भी आपका ट्रस्टेड बंदा है या कंपनी में कराते हो, तो उनसे पहले ये पूछें कि आपका जो ऑल्टरनेटर है क्या वो केपेबल इनफ है कि वो दोनों बैटरी पैरेलल चार्ज कर सके।
हम्म हम्म। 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 तो बैटरी को चार्ज कर सके। हम्म, राइट।
अगर नहीं कर सकता तो उसके लिए आपको बैटरी आइसोलेटर लेना पड़ता है, ठीक है, और आपको मे बी पॉसिबिलिटी के एक ऑल्टरनेटर भी लगाना पड़ेगा।
ओके। अलग से।
हाँ, ये आपको जानकारी वही देगा जो बैटरीज के काम करते हैं कि आपकी गाड़ी के हिसाब से क्या चीज़ सूटेबल है, आपकी गाड़ी के साथ क्या काम करेगी।
ओके। ओके। ओके।
इसी के साथ इधर आ जाओ।
हम्म।
अब ये आपको दिख रहा है जो, ये D C to A C converter है।
अच्छा, ये डीसी टू एसी कन्वर्टर लगा हुआ है आपने।
हाँ, ये हो गया लैपटॉप वगैरह चार्ज करने के लिए।
ओके।
और दूसरा, क्योंकि मेरा जो वाटर पंप है वो सिर्फ डीसी है, तो उसके लिए मैंने ये एक्स्ट्रा एक ये वाइट कलर का सॉकेट दिख रहा है आपका, ठीक है, और ये उसका ये प्लग है इधर, इसको मैं लगा दूंगा तो मेरी जो वाटर है पीछे टैप, इससे मुझे दो फायदे हैं।
हम्म। अच्छा। हाँ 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 हाँ। ये प्लग है उसका। ओके। आपकी मोटर चालू हो जाएगी। हम्म। हम्म।
क्योंकि ये अंदर है तो कई बार क्या होता है कि आपने गांव में कहीं खड़ी की हुई है तो लोगों को क्यूरियोसिटी होती है, जो बच्चे होते हैं गांव के वो टैप खोल देते हैं।
हम्म। खोल देते हैं, हाँ राइट।
पहले वाले मेरी वाटर मिसाइल में ये था, क्यूरियोसिटी के लिए लोग खोल देते थे।
अच्छा।
तो अभी अब अभी ये अंदर है, अभी आप उसको खोलो तो पानी नहीं चलेगा जब तक उसको सप्लाई नहीं मिलती, इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलती।
ओके, और पानी खाली। हम्म। पानी नहीं चलेगा। समझ गया। ओके ओके, ठीक है।
और इसी के साथ साथ मैं बता देता हूँ कि ये जो पूरा सेटअप मैंने आपको इलेक्ट्रिसिटी का दिखाया है, वो मेरे को cost, total cost with wires with ये यूपीएस जो लगा है इसका और बैटरी लगी है जो, वो सेवन थाउजेंड ओनली, सात हज़ार ओनली।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। सात हज़ार इंक्लूडिंग बैटरी, ये सारा सेटअप,
बैटरी प्लस ये यूपीएस जो लगा है अंदर वो, और प्लस ये सॉकेट और वायरिंग जो, ये इतना इतना ये सेवन थाउजेंड, मोटर अलग है, वो अलग है, सेवन थाउजेंड रुपीज़ का ये इतना है।
ये जो, हाँ, प्लस, और वो जो मोटर पानी के अंदर मोटर लगे, ओके। क्या बात, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। या देख लो, फ्री में ज्ञान मिल रहा है आपको, और क्या लोगे यार। खाली देखो यार, camping गए करके आ गए, नई नई फैंसी फैंसी चीज़ें दिखा दी, जंगल दिखा दिया, ये आपको हर कोई दिखाएगा। लेकिन यहाँ पर कैसे चीज़ों को मैनेज किया जाता है, बैक ऑफ द पिक्चर चीज़ें क्या चलती हैं, कैसे कैंपर सारी तैयारियां करता है, वो सारी चीज़ें आप यहीं देख पा रहे हो। थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा लगा आपका ये सेटअप।
दोबारा कोशिश करेंगे कि भाई आपके साथ जब आप अपग्रेड करो इस गाड़ी को, क्योंकि अब आप अपग्रेड करे जा रहे हो, जैसे अपग्रेड करोगे फिर दोबारा आपसे मिलेंगे और हमारे सब्सक्राइबर्स को कैसे नॉलेज मिल सकती है और कैसे आप अपनी गाड़ी में ये सारा सेटअप लगा सकते हो, वो आप तैयार कर सकते हो।
बिल्कुल जी।
आपको पूरी नॉलेज दे दी गई है camping sutra सनी जी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या है। और Ramble on Roads चैनल आप देख रहे हो, वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखनी है और किस तरीके से डीआईवाई किया जा सकता है तो आप चले जाइए camping sutra के चैनल पे और वहां जाके इनको सब्सक्राइब कर लीजिए।
Thanks a lot.
मिलते हैं नए व्लॉग में। Thank you so much, tata.